Hello and welcome to online concept. तो आज हम लोग इस वीडियो में बात करने वाले हैं कि एक आपको इम्पॉर्टेंट जानकारी देना चाहता हूँ कि CTET का जो ADMIT CARD है वो रिलीज़ हो चुका है। काफ़ी स्टूडेंट द्वारा मुझे मैसेज आ रहा था कि सर ADMIT CARD कब तक रिलीज़ होगा, तो मैं ये खबर आपके द्वारा एक इंपॉर्टेंट जानकारी आपको भेज रहा हूँ कि CTET का ऑफिशियल नोटिफिकेशंस में जारी करके बता दिया गया कि ADMIT CARD रिलीज़ हो चुका है। ADMIT CARD में फ़िलहाल के लिए ये प्री ADMIT CARD रिलीज़ हुआ है। ADMIT CARD आपका एग्ज़ाम के दो दिन पहले रिलीज़ कर दिया जाएगा। तो बहुत बड़ा क्वेश्चन उठता है कि एग्ज़ाम कब होगा, तो आपका जो प्री ADMIT CARD कैसे निकलेगा वो मैं बताऊंगा इस वीडियो में। साथ में प्री ADMIT CARD जो नोटिफिकेशन जारी किया गया है उसमें आप कैसे चेक कर पाओगे वो तो आप इस वीडियो में देख पाओगे, लेकिन प्री ADMIT CARD के अंदर दो ही जानकारी दिया गया है कि आपका एग्ज़ाम का सेंटर सिटी क्या होगा और एग्ज़ाम का डेट कौन सा होगा। ठीक है, तो ये दोनों जानकारी से आपको ये क्लियर हो जाता है कि आपका एग्ज़ाम कब होने वाला है, आप तैयारी शुरू कर दो। बहुत सारे स्टूडेंट मुझे मेल करके बताएं कि सर मेरा एग्ज़ाम चौबीस को है, मेरा एग्ज़ाम अट्ठाईस को है, ऐसे ऐसे डेट आपके सामने रिलीज़ किया गया है। और बहुत सारे स्टूडेंट का कहना है कि सर मेरा ADMIT CARD अभी तक नहीं आया, वहाँ पे शो कर रहा है कि आपका ADMIT CARD बाद में रिलीज़ कर दिया जाएगा। बिल्कुल सही बात है, बहुत सारे ADMIT CARD जो प्री ADMIT CARD है, जो कि ये भी जानकारी है एग्ज़ाम सिटी एग्ज़ाम डेट, ये भी रिलीज़ नहीं किया गया है बहुत सारे स्टूडेंट का। तो आने वाले कुछ समय में अपडेट किया जाएगा, उसमें आपको टेंशन लेने का जरूरत नहीं है, मतलब आपका एग्ज़ाम कुछ दिन बाद होने वाला है, तो आराम से तैयारी में लगे रहिए। चलिए अब देख लेते हैं कैसे आप रिलीज़ अपना ADMIT CARD देख पाओगे। यहाँ पे देख सकते हो, यहाँ पे एक नोटिफिकेशन जारी कर कर बता दिया गया है, डाउनलोड प्री ADMIT CARD, इस पर क्लिक कर लीजिएगा। क्लिक करने के बाद डायरेक्टली यहाँ पे आपके एक स्क्रीन पे, आपके मोबाइल पे या आपके लैपटॉप पे, टैब पे, आपके स्क्रीन पे नज़र आ जाएगा कि डाउनलोड प्री ADMIT CARD, इस पर क्लिक कर लीजिएगा। ठीक है, तो इस पर क्लिक करने के बाद डायरेक्टली आप इस पेज पे पहुंच जाओगे जहां पे आपके सामने नज़र आएगा। सबसे पहले एक इंपॉर्टेंट जानकारी यहां पर भी मैं दे दूं कि ये कोई ADMIT CARD नहीं है, जैसे मैंने आपको बताया सिर्फ ये अलॉटमेंट है सिटी सेंटर, सिटी जो सेंटर, सेंट्रल जो सिटी होगा जहाँ पे आपका एग्ज़ाम लिया जाएगा वो, साथ में एग्ज़ाम का जो डेट है वो आपका जानकारी दिया गया है। ठीक है, सबसे पहले आप अपना एप्लीकेशंस नंबर लिख लेना यहाँ पे, उसके बाद डेट ऑफ बर्थ डालना और ये वाला सिक्योरिटी पिन यहाँ पे कॉपी कर कर लिख लेना और सबमिट कर लेना। सबमिट करने के बाद आपके स्क्रीन पर नज़र आ जाएगा, अगर आपका ADMIT CARD रिलीज़ होगा तो नज़र आ जाएगा कि ADMIT CARD के अंदर आपका एग्ज़ाम सिटी और एग्ज़ाम का डेट ये है। अगर नहीं आएगा तो लिख दिया जाएगा कि आपका एग्ज़ाम कुछ दिन बाद होने वाला है और आपको नोटिफिकेशन जारी कर कर बता दिया जाएगा। हो सकता है कुछ स्टूडेंट को मैसेज कर कर मोबाइल नंबर पे मैसेज कर कर टेक्स्ट मैसेज पे आ जाए, कुछ को मेल आ जाए। ठीक है, तो टेंशन लेने का जरूरत नहीं है, जो भी स्टूडेंट फॉर्म भरें उनका ADMIT CARD Realised होगा। कुछ ऐसे स्टूडेंट का कहना था, सर मैंने अपडेट करने के लिए दिया था कि ये मेरा गलती हो गया था, ये सुधारने के लिए, तो उनका भी जवाब बहुत जल्दी आपके मेल पे मिल जाने वाला है। ठीक है, कोई भी अदर जानकारी चाहिए नीचे कमेंट में पूछ सकते हैं, आपको जानकारी मिल जाएगा। मिलते हैं हम लोग अगले वीडियो में। Thanks for watching.